क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है अपने सामने, पी पी टी एक टेंजेंट है, तो भैया पहले बनाओ एक सर्कल, जब भी तो टेंजेंट बनेगी, ये हो गया सर्कल, या फिर थोड़ा सा बड़ा ले लेते हैं, ये हो गया सर्कल। अब इस पर एक पी टी टेंजेंट है, तो एक टेंजेंट बना दो, ये पी, ये टी और आर पॉइंट पे टच कर रही है, ठीक है। एक diameter है एस क्यू, तो ये diameter हो गया जिसको प्रोड्यूस करने पे पी पे जहाँ पे मिल रहा है, तो ये पॉइंट हो गया पी, ठीक है। ये diameter एस क्यू, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इधर कहीं इसका centre होगा ओ, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अब क्या बोल रहा है, एक एंगल गिवन है अपन को, कौन सा एंगल गिवन है, दिस एंगल इज गिवन, जो कि क्या है थर्टी टू डिग्री, यहाँ लिख देते हैं थर्टी टू डिग्री है, ठीक है। और अपन से क्या पूछा है, अपन से पूछा है QRP, ये आर ये क्यू, इसको ज्वाइन कर दिया, ठीक है। अपन से कौन सा एंगल पूछा है, ये एंगल पूछा है, तो सिंपल सी बात है, निकाल देंगे, उसमें क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत है क्या किसी को, कोई दिक्कत नहीं है। इसको इससे ज्वाइन करो, अब बोलो सर ये एंगल तो नाइन्टी बन गया। अरे टेंजेंट को अगर रेडियस से ज्वाइन करते हैं, centre से ज्वाइन करते हैं, टेंजेंट को अगर रेडियस और टेंजेंट जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट होता है वो एंगल नाइन्टी डिग्री का होता है। तो ये एंगल आ गया नाइन्टी डिग्री का, ये कितना है थर्टी टू, तो ये एंगल नहीं निकाल पाओगे आप, बोलो सर बिल्कुल निकल आएगा, ये हो जाएगा फिफ्टी एट डिग्री का। लेकिन इससे कौन सा फ़ायदा हुआ, अरे इससे फ़ायदा ये हुआ कि ये देखो, अब देखना आप अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम के बारे में सुना है क्या? अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम क्या बोलती है, अगर इसको यहाँ और ज्वाइन कर दिया जाए, अगर ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी थीटा होगा। ये अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम बोलती है कि ये एंगल अगर थीटा है तो ये एंगल भी थीटा होगा, ठीक है। अब ये एंगल थीटा है तो ये एंगल कितना होना चाहिए, टू थीटा। ये तो सबने पढ़ा है कि एक सर्कल के अंदर, देखो एक सर्कल के अंदर अगर किसी आर्क से, जैसे ये आर्क है या ये चाप है, centre पे जितना एंगल बन रहा है उसी का आधा एंगल कहाँ बनेगा, सरकमफेरेंस पे बनेगा। centre पे जितना एंगल बन रहा है, ये अगर टू थीटा है तो ये एंगल थीटा होगा, तो ये अगर थीटा है तो ये टू थीटा होगा, ठीक है। अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम क्या बोलती है वो और बता देता हूँ मैं आपको। अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम क्या बोलती है कि ये एक टेंजेंट, टेंजेंट और कॉर्ड आपको जहाँ देखे वहाँ अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम लगनी है। एक कॉर्ड है, एक टेंजेंट है, एक कॉर्ड है, ठीक है। ये एंगल इसके अपोजिट सेगमेंट में बनने वाले एंगल के बराबर होगा। ये एंगल अगर थीटा है तो अपोजिट सेगमेंट में इस साइड बनने वाला एंगल क्या होगा, ये भी थीटा होगा। ये थीटा थीटा दोनों बराबर होंगे, ठीक है। ये अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम बोलती है। तो ये टू थीटा है, टू थीटा की वैल्यू अगर क्या है फिफ्टी एट डिग्री है तो थीटा की वैल्यू कितनी आ गई, twenty nine degree. Twenty nine degree अपने क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा।